हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video के अंदर हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं P block elements part two. इसके अंदर हम जो हमने जो फर्स्ट पार्ट करा था उसके अंदर हमने कुछ ट्वेंटी MCQs डिस्कस करे थे और अब अपन सेकंड पार्ट के अंदर और फर्दर ट्वेंटी MCQs डिस्कस करेंगे P block element class twelfth chemistry का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video लेक्चर को with warm welcome to all of you. जो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार है कि which is use to make smoke screen. Smoke screen बनाने में किसको यूज़ किया जाता है? Zinc sulphide, sodium carbonate, calcium phosphide, zinc phosphide, किसको यूज़ किया जाता है? ये आपका P block element nitrogen family के अंदर फॉस्फीन वाले पैराग्राफ में यूजेस में गिवन है। फॉस्फीन वाले के पैराग्राफ में यूजेस में गिवन है। क्या है इसका मैं सम, सम बता देता हूँ कि जो कैल्शियम जो हमारा स्मोक स्क्रीन होता है उसे अपन होल सिग्नल भी कहते हैं। ये सिग्नल देने में काम में आता है। सी ए थ्री पी टू और C S C two, calcium carbide और कैल्शियम फॉस्फाइड यूज़ किया जाता है इसके अंदर। इसके अंदर अपन इसको बर्न करते हैं जब अपन पानी में फेंकते हैं और जो इवॉल्व गैसेज होती है उसके कारण एक तो स्मोक निकलता है और हीट प्रोड्यूस होती है, उससे अपन सिग्नल दे सकते हैं। उससे अपन क्या कर सकते हैं, सिग्नल दे सकते हैं। तो उसके अंदर मेन कंपोनेंट कैल्शियम फॉस्फाइड है, तो आंसर इसका सी हो जाएगा। इससे कौन सी गैस इवॉल्व होगी? फॉस्फीन गैस इवॉल्व होगी और इससे मीथेन गैस। हाँ, तो गैसेस इवॉल्व होगी ना, वो बर्न होगी और एक वो ब्लैक कलर का सिग्नल प्रोड्यूस करेगी जिससे अपन पता चल जाएगा और उसे यूज़ किया जाता है इस होम सिग्नल। ये मतलब समुद्र में किसी को सिग्नल देने में काम में आता है ये चीज़। तो फर्स्ट क्वेश्चन कुछ इस प्रकार। Second question, structure of C L F three, octahedral, tetrahedral, pyramidal, tetrahedral, इनमें से कौन सा स्ट्रक्चर है सी एल एफ थ्री का? तो सी एल एफ थ्री का स्ट्रक्चर देखो सबसे पहले, सॉरी सी एल एफ थ्री, ये एक इंटर हेलोजन कंपाउंड होता है मेरा, ये एक मेरा इंटर हेलोजन कंपाउंड। इसका जो अपन स्ट्रक्चर है ना वो हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं सबसे पहले। इसका क्या होगा इस हाइब्रिडाइजेशन, तो देखो सी, सी एल एफ थ्री, इसका ट्रिक होती है हाफ सेवन प्लस तीन, कोई चार्ज नहीं तो ये zero, ten by two five, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा एस पी थ्री डी। इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री डी है। इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री डी है। अब एस पी थ्री डी में अपन इसको ड्रॉ करते हैं। अब एस पी थ्री डी में अपन इसको ड्रॉ करते हैं, किसको, सी एल एफ थ्री को। तो ये सी एल, ये एफ, ये एफ, ये एफ, ये एक लोन पेयर, ये दूसरा लोन पेयर, तो ये मेरा टी शेप बन रहा है।
T shape C L F three का स्ट्रक्चर है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, हाइब्रिडाइजेशन निकाला और फिर देख लिया इसका स्टेरिक नंबर जो आया है वो फाइव आया है और इसका बॉन्ड नंबर मतलब इसने कितने बॉन्ड बना रखे तीन, तो इस पर कितने लोन पेयर होंगे, दो लोन पेयर होंगे, दो लोन पेयर तीन बॉन्ड्स कुछ टी शेप के अंदर अरेंज हो जाएंगे, तीन तीन टी शेप के अंदर अरेंज हो जाएंगे। तो इसका क्या हो जाएगा अपना आंसर, इसका आंसर हो जाएगा बी, टी शेप है इसका answer. Next question, XeF two मतलब जीनॉन डायफ्लोराइड का शेप क्या है, लीनियर, ट्राइगोनल, पिरामिडिकल, एंगुलर, इसका क्या शेप होता है। एक्जी एफ टू मतलब जीनॉन डायफ्लोराइड है मेरे पास, तो बनाते हैं एक्जी एफ टू। तो देखिए सबसे पहले वही स्टेरिक नंबर निकालता हूँ मैं। स्टेरिक नंबर आठ प्लस दो माइनस ज़ीरो, दस बाय दो, इसका स्टेरिक नंबर आया है दो, मतलब हाइब्रिडेशन एस पी थ्री डी, इसका भी हाइब्रिडेशन कितना आया, एस पी थ्री डी आया। अब देखो लोन पेयर कितने होंगे, स्टेरिक नंबर सॉरी पाँच आया, इसका स्टेरिक नंबर पाँच आया तो लोन पेयर कितने होंगे, तीन। अब तीन लोन पेयर है, स्टेरिक नंबर पाँच है और दो बॉन्ड्स बनाने हैं, तो उसको किस शेप में अरेंज करूंगा पहले इतना देख लीजिए, ठीक है। अब उसको शेप में अरेंज करते हैं, अब उसको शेप में अरेंज, तो एक्जी एफ टू, देखो ये जीनॉन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये एक लोन पेयर, ये दूसरा लोन पेयर, ये तीसरा लोन पेयर, तो इसका शेप क्या बना, लीनियर। लीनियर शेप में हमेशा लोन पेयर को हाइड कर देते हैं, शेप में हमेशा लोन पेयर को हाइड कर देते हैं, फिर जो चीज़ बनती है वो अपना शेप होता है। तो ये क्या हो गया मेरा, लीनियर हो गया, ठीक है। लाफिंग गैस इज, ये रिमेम्बरिंग पार्ट है, लाफिंग गैस कौन सी है, N two O, N two O three, N O, N two O five. Remembering part है, एन टू ओ मेरी लाफिंग गैस होती है, नाइट्रस ऑक्साइड, इसे नाइट्रस ऑक्साइड कहते हैं या नाइट डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड भी कहते हैं, डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड, हम्म, वो लाफिंग गैस होती है। ये मेरा ट्राई ऑक्साइड, ये मेरा पेंटा ऑक्साइड और ये मेरा न्यूट्रल ऑक्साइड होता है N O nine. Next question, fifth number का क्वेश्चन, ये थोड़ा रिएक्शन पार्ट क्वेश्चन है पर बहुत ईजी है और प्रीवियस है JEE मेंस में भी एक बार आ चुका है, ऐसा यही सवाल आ चुका है, यही वाला ऐसा ही सवाल या यही था। The metal X on heating in nitrogen gives metal Y and Y on treatment with water gives a colorless gas which when passed through ammonia copper sulfate solution gives blue color. Y is MgNO3, Mg, MgO, Mg3N2 और NH3। देखो क्या लिख रखा है, एक मेटल एक्स है, उसको नाइट्रोजन की गैस की प्रेजेंस में हीट किया तो उसने वाई दिया है, और वाई की जब वाटर के साथ रिएक्शन कराई तो इसने मुझे गैस दी है और वो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को ब्लू कर देती है। याद करो कल मैंने एक आपको क्वेश्चन कराया था जिसके अंदर कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को टेस्ट करने में मैंने एक कंपाउंड याद दिया था जिसे मैंने अमोनिया कहा था, और मैंने कहा था जब कॉपर प्लस टू की कंपाउंड की रिएक्शन, जब कॉपर प्लस टू के सॉरी जब कॉपर प्लस टू के कंपाउंड की रिएक्शन जब मैं कराता हूँ किसके साथ, अमोनिया के साथ, तो मेरे कॉम्प्लेक्स बनता है जो कुछ इस प्रकार सा होता है और इसका कलर ब्लू कलर का होता है। इसका कलर कौन सा होता है, ब्लू कलर का होता है। तो यही लिख रखा है when colourless gas when passed through copper sulphate solution gives blue colour. मतलब जो गैस है वो मेरी कौन सी है, अमोनिया। तो मुझे गैस के बारे में पता चल गया, मतलब मेरा डी ऑप्शन तो हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि गैस अगर मेरी ब्लू कलर की है तो मेरा वाई कैसे अमोनिया हो जाएगा। हाँ, तो ये डी ऑप्शन तो हो नहीं सकता। अब ये तीन चेक करते हैं, ठीक है, अब ये तीन चेक करते हैं। ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, प्रीवियस JEE मेंस में आया है तो समझा देता हूँ एक बार अच्छी तरीके से। अब क्या बोला, उस मेटल एक्स ने जब नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट करा तो वाई बना, और उस वाई ने जब वाटर के साथ रिएक्शन करा तो एक कंपाउंड और एक अमोनिया गैस रिलीज करी, और वो अमोनिया गैस अपन को चलो पता चल गई। अब अपन पता करते हैं वाई कौन सा है और ये कौन सा है। अब देखो मेरे को एक बात पता चल रही है कि सब मैग्नीशियम के हैं, सब मैग्नीशियम के हैं, तो मेरा मेटल है तो इधर मेरा मेटल मैग्नीशियम ही होगा। अब जब मैग्नीशियम, यहाँ सब मैग्नीशियम के हैं तो मेरा मैग्नीशियम रिएक्ट करता है, अल्कलाई मेटल्स में सिर्फ लिथियम रिएक्ट करता है नाइट्रोजन के साथ, तो अल्कलाई अर्थ मेटल में सब रिएक्ट करते हैं नाइट्रोजन के साथ। इधर तो मैग्नीशियम गिवन है, मतलब मैग्नीशियम ही होगा मेटल, मेरा मैग्नीशियम का कोई कंपाउंड नहीं, सिर्फ मेटल बोला तो मैग्नीशियम होगा। अब जब मेटल मेरा नाइट्रोजन का रिएक्ट करता है तो जब मैग्नीशियम मेरा नाइट्रोजन का रिएक्ट करता है तो M G three N two बनाता है, M G three N two बनाता है, तो ये मेरा आंसर सी हो जाएगा। इसका मेरा आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो मतलब नाइट्रोजन ने रिएक्ट करी, नाइट्रो एम जी ने रिएक्ट करा नाइट्रोजन के साथ, M G three N two बनाया, और M G three N two ने वाटर के साथ रिएक्शन करके एक बनाएगा M G O H whole twice और एक बनाएगा अमोनिया गैस, और ये फिर अमोनिया गैस रिएक्ट करेगी किसके साथ, सी यू एस ओ फोर के साथ, और एक ब्लू कलर सॉल्यूशन दे देगी जो होगा मेरा कॉम्प्लेक्स, जिसके अंदर लिगेंड मेरा अमोनिया होगा। तो समझ में आ गया आंसर मेरा क्या हो जाएगा, सी मेरा आंसर हो जाएगा। अगर यहाँ सोडियम भी होता, मैग्नीशियम भी होता, लिथियम भी होता, तो अल्कलाइन मेटल्स में लिथियम रिएक्ट करता नाइट्रोजन के साथ, और अल्कलाइन मेटल में सब करते हैं नाइट्रोजन के साथ react. Okay, next question, sixth question, when a sugar is treated with concentrated sulphuric acid the sugar is charred and this process is called. Charring of sugar इसको कहते हैं, और इस प्रोसेस के अंदर एक वो चीज़ होती है, देखो बताता हूँ क्या होता है। जब C twelve जब C twelve H twenty two O eleven जब रिएक्ट करते हैं H two S O four के साथ, मैं जानता हूँ H two S O four की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे ये एक बहुत अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये एसिडिक करेक्ट एसिडिक नेचर का होता है। तो ये क्या करता है, कार्बन ब्लैक और बारह एच टू ओ, सॉरी ग्यारह एच टू और बारह कार्बन निकाल देता है। ब्लैक सूट कहते हैं इसको, ब्लैक सूट। हाँ, तो इसने क्या किया, डिहाइड्रेशन कर दिया, इस शुगर में से इसने पानी बाहर निकाल दिया, पानी बाहर कर दिया मतलब डिहाइड्रेट कर दिया। तो एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट की तरह इधर H two S O four काम किया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। इसका आंसर क्या हो जाएगा मेरा option D. Next question, next question है मतलब seventh question, how many moles of oxygen obtain by heating eight moles of potassium chlorate, sixteen, twelve, eight और ट्वेंटी एट। रिएक्शन लिखते हैं सबसे पहले, K C L O three give K C L plus O two. तो इसको बैलेंस करने के लिए मैं यहाँ टू, यहाँ टू और यहाँ थ्री कर देता हूँ। ठीक है, सही से लिख देता हूँ मैं रिएक्शन फिर से, थोड़ा मैं इसकी वो छुप छोटी कर देता हूँ नेप। हम्म, तो यहाँ टू, यहाँ टू और यहाँ थ्री, बैलेंस हो गई। अब देखो क्या बोला है कि eight moles of potassium chlorate लूँगा, इसके दो से इसका तीन बन रहा है, तो इसका एक से इसका बनेगा three by two into eight, twelve moles. तो बी ऑप्शन मेरा आंसर है। बस रिएक्शन याद होती है आराम से कर लेते हैं, बस रिएक्शन याद होनी चाहिए। K C L plus O three के इसके अंदर कैटलिस्ट भी यूज़ करते हैं एम एन ओ टू, ठीक है, वो बात अलग है, वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये बात इंपॉर्टेंट है कि K C L O three K C L plus O two दे देता है, और ये कहीं जगह ये रिएक्शन यूज़ भी आती है आपके। Next question, the fluorine cannot show oxidation state other than minus one because it is most electronegative element, has no vacant d orbital, small in size, it cannot form covalent bond because of high electronegativity, it atomic volume is very small. देखो इसका आंसर सीधा है कि जो फ्लोरीन होता है वो बहुत इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है और उसके पास कोई वेकेंट डी ऑर्बिटल्स ही नहीं होते, क्योंकि सेकंड पीरियड में आ जाता है। सेकंड पीरियड में कोई डी ऑर्बिटल्स वेकेंट प्रेजेंट नहीं होते हैं। थर्ड पीरियड से डी ऑर्बिटल्स की स्टार्टिंग होती है, क्लोरीन इनसे स्टार्टिंग होती है, क्लोरीन सल्फर से, लेकिन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन में कोई डी ऑर्बिटल्स होते ही नहीं है। और चूंकि ये फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है तो ये कभी भी मतलब पॉजिटिव तो शो कर ही नहीं सकता और ये माइनस वन शो करता है, ठीक है।
Next question, which is most acidic? कौन सा मोस्ट एसिडिक है? P two O three, S B two O three, B two O, A S two O three. देखो सबसे पहले बनाते हैं कुछ nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth और बोरोन यहाँ कहीं होगा, कार्बन ये रहा। यूं जाते हैं तो मेटेलिक करेक्टर इंक्रीज होता है और यूं जाते हैं तो मेटेलिक करेक्टर डिक्रीज होता है। तो ये सबसे ज़्यादा बेसिक होगा और ये सबसे ज़्यादा इनमें से, अभी तो इनमें से चेक करा तो देखो P two O three, S B two O three, S two O three है, तो ये दोनों तो ऑप्शन से हट गए, पी टू ओ थ्री और ये जीता, मतलब ये दोनों तो हट गए ऑप्शन से। अब बचा ए और सी। अब देखो यूं जाते आते मेरा मेटेलिक करेक्टर डिक्रीज हो रहा है तो मेरा नॉन मेटेलिक करेक्टर बढ़ रहा है, और जितना ज़्यादा नॉन मेटेलिक करेक्टर उतना ज़्यादा एसिडिक करेक्टर होता है, तो इसमें से इसकी ज़्यादा होगी, तो मेरा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ए। ए मेरा ऑप्शन हो जाएगा। हम्म, तो इसका मेरा आंसर हो जाएगा A, P two O three most acidic और ये मोस्ट बेसिक इनमें से। Next question tenth number, the stability of dihalides of silicon, germanium, tin, lead increases steadily in the sequence. ये कुछ सीक्वेंस गिवन है, मुझे बताना है कि तो प्लस टू के जो इनके डाइहलाइड्स होते हैं उनकी स्टेबिलिटी के बारे में। इसके अंदर कंसेप्ट यूज हो रहा है जिसे अपन इनर्ट पेयर इफेक्ट कहते हैं। क्या बोलता है कि down the group P block के अंदर लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी डाउन द ग्रुप। तो ये सब प्लस टू वाले हैं और सब कार्बन फैमिली है, तो कार्बन फैमिली में कहे शिव जी सुने पार्वती, तो पीबी सबसे नीचे आता है, तो पीबी की प्लस टू की स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी, तो पीबी की प्लस टू की इन दो ऑप्शन में है। फिर सिलिकॉन की सबसे कम होगी, तो ए ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं, इनर्ट पेयर इफेक्ट बता रखा, बस इनर्ट पेयर इफेक्ट का कंसेप्ट समझा रखा और उसका एक डायरेक्ट क्वेश्चन है। Okay, understand. The oxidation state of nitrogen in dinitrogen oxide, अभी मैंने बताया था एक क्वेश्चन के अंदर, ये वाला क्वेश्चन ही था लाफिंग गैस वाला, इसके अंदर डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड के बारे में मैंने बताया था क्या होता है, एन टू ओ मेरा डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड होता है, तो बस उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालनी है डाई नाइट्रोजन ऑक्साइड की, plus one, plus two, plus three, plus four, easy है। एन टू ओ जिसकी निकालनी है उसको एक्स दे दो, ये ठीक है। ऑक्सीजन की माइनस टू, नेट चार्ज कुछ नहीं, जीरो, तो टू एक्स टू एक्स की वैल्यू प्लस वन।
ए ऑप्शन मेरा आंसर हो जाएगा। This was eleventh question. N two O बस याद होना चाहिए, N two O dinitrogen oxide. Atomicity of phosphorus, phosphorus की एटोमिसिटी क्या है? फोर है, सीधा याद रख लो। Atomicity of phosphorus is four. Next question, next question, choose the correct statement from the following. Rhombic sulphur is blue in colour, rhombic sulphur is soluble in water, insoluble in organic solvent, rhombic and monoclinic sulphur have H six molecule, in cyclo H six molecule the ring adopts chair form structure. ये एलोट्रॉप्स फॉर्म ऑफ सल्फर में बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, तो सॉल्व करते एक बार इसको अपन। सॉरी, हाँ तो देखो क्या है, सबसे पहला rhombic sulphur is blue in colour, नहीं गलत बात, इसके दोनों फॉर्म येलो इन कलर होते हैं, तो ये ऑप्शन गलत। Rhombic sulphur is insoluble in water and insoluble in organic solvent, अगर आपको ये नहीं पता है तो भी आप कर सकते हो। चेक करते हैं एक बार दूसरा ऑप्शन, वैसे ये गलत है क्योंकि इनसॉल्युबल होता है वाटर के अंदर और सॉल्युबल होता है ऑर्गेनिक सम, सम एक्सटेंट तक ये सॉल्युबल होता है इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स के अंदर। हाँ तो ये ऑप्शन भी गलत है, लेकिन अगर इसको अगर आपको नहीं पता तो भी अपन कर सकते हैं। देखो क्या, जो रोम्बिक सल्फर, जो मोनोक्लिनिक सल्फर होता है उसके अंदर एच सिक्स के स्ट्रक्चर्स नहीं होता है, एस एट का मॉलिक्यूल्स होता है, एस एट होता है जो क्राउन शेप होता है मेरा, जो क्राउन शेप होता है मेरा, तो ये भी गलत हो गया। In cyclo H six structure the ring adopts a chair form structure, हाँ ये सही बात है, उसके अंदर चेयर फॉर्म आ जाती है, उसका कुछ इस प्रकार से स्ट्रक्चर हो जाता है, हर जगह सल्फर का एटम होता है, हम्म, एक दो तीन चार पाँच छः, ये चेयर फॉर्म स्ट्रक्चर हो जाती है, थ्री डी के अंदर होती है, मैंने एक बता दिया, एक चेयर फॉर्म स्ट्रक्चर हो जाती है, ये ऊपर, ये प्लेन में, ये बॉटम द प्लेन, एक चेयर फॉर्म स्ट्रक्चर हो जाती है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट है। इसकी एक और बात होती है वो पैरामैग्नेटिक वाली, जिसका जो एस टू होता है वो हाई टेम्परेचर पे एग्जिस्ट करता है और पैरामैग्नेटिक नेचर का होता है। और एक होता है इसका वो टेम्परेचर, ट्रांजिशन टेम्परेचर, जिसके अंदर rhombic sulphur alpha sulphur transition होता है कि जो मेरा अल्फा सल्फर होता है वो रूम टेम्परेचर के ऊपर, मतलब, मतलब बिलो किसी टेम्परेचर पे स्टेबल होता है और वो अल्फा टेम्परेचर किसी और अबव द टेम्परेचर पे, सॉरी वो एक कट आ गया गलती से, रिकॉर्डिंग ऑफ हो गई थी एकदम से, हाँ क्योंकि ऑफ हो गया था। तो मैं समझा रहा था एस टू के बारे में, ये क्वेश्चन समझा दिया था, मैं थोड़ा एक्स्ट्रा बातें बना रहा था। एस टू मेरा हाई टेम्परेचर एग्जिस्ट करता है, पैरामैग्नेटिक का नेचर होता है, ट्रांजिशन टेम्परेचर के बारे में मैं इसमें बता रहा था, तो इसका इतना ही है। अब देखो ये गलत है, आपको सीधा बदले मैंने बोला था अगर ये नहीं पता होगा तो भी कर लोगे इसकी हेल्प से, क्योंकि ये इसका करेक्ट था, पता चल गया था, लेकिन ये इनसॉल्युबल होता है यहाँ। हम्म, Next question, in solid N two O five existed, in solid state N two O five existed. जो एन टू ओ फाइव होता है ये रिमेंबर करने का ही है। Solid N two O five exist करता है एन ओ टू प्लस और एन ओ थ्री माइनस के अंदर। ये आगे आएगा, वो कैटायन एनायन लिखता है, ये गलत रिप्रेजेंट हो चुका है, पर कोई नहीं, सम-, समझने जैसा है कि एन टू ओ फाइव एग्जिस्ट करता है एन ओ टू प्लस और एन ओ थ्री माइनस के अंदर सॉलिड फॉर्म में। Next question, select, select the correct statement for B R F five. All the fluorine atoms are in same plane, four fluorine atoms and B R atoms in plane. The four fluorine atom are in same plane, all F B R F bonds are at 90 degree. Check करते हैं बी आर एफ फाइव का सबसे पहले स्ट्रक्चर बनाता हूँ मैं। इसका जो हाइब्रिडाइजेशन आएगा वो होगा S P three D two, आप लिखा लेना, स्टेरिक नंबर इसका 6 आएगा। तो बी आर एफ मैं एक बार ड्रॉ कर देता हूँ इसका स्ट्रक्चर, फिर थोड़ा बात समझाऊंगा, थोड़ा अच्छा है। अब आपको देखने से क्या लगेगा कि ये स्क्वायर है और ये एक पिरामिडिकल है और एक लोन पेयर है, तो आप तो ये बोलोगे स्क्वायर पिरामिडिकल, यही बोलोगे। तो आप बोलोगे sir all fluorine atoms and B are in same plane, आप बोलोगे बी ऑप्शन, लेकिन असली में गलत है, असली में ये गलत है। नहीं, ये स्ट्रक्चर मैंने मतलब हाइब्रिडाइजेशन सही है, स्ट्रक्चर सही है, लेकिन असली में इसका जो शेप होता है वो डिस्टॉर्टेड होता है due to lone pair repulsion, due to lone pair repulsion. अब क्या होता है इसके अंदर वो मैं समझाता हूँ, पहले इतना नोट कर लिया। Due to lone pair repulsion क्या होता है, ये जो बी आर है, ये जो लोन पेयर है ना, इसके रिपल्शन की वजह से जो बॉन्ड होते हैं ना, ये थोड़े नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, थोड़े से नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, लेकिन इस तरीके से शिफ्ट होते हैं, लेकिन इस तरीके से शिफ्ट होते हैं कि जो इनका एफ एफ है वो अभी भी एक ही प्लेन के अंदर आते हैं, लेकिन इनका जो बी आर है अब ये उस प्लेन में नहीं आता। जो एफ का प्लेन है ना, ये जो एफ का प्लेन बन रहा है ना, इसके अंदर ये बी आर नहीं आता है, इसके अंदर ये बी आर नहीं आता है, लेकिन ये एफ एक अपना प्लेन बनाते हैं। तो all fluorine atoms are in same plane, लेकिन four fluorine and B R same plane में नहीं होते। बी आर थोड़ा ऊपर होता है और ये फ्लोरीन एटम थोड़े नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाते हैं, और इनके बीच का जो एंगल होता है वो पहले क्या हो रहा था, अगर पहले सब सही होता बिल्कुल भी नहीं होता तो 90 डिग्री बनते यू बनने वालों में से एफ बी आर, अब वो 90 डिग्री भी नहीं रहता है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है।
अगर कंसेप्ट ये नहीं पता होगा तो आप सीधा गलत करके आ जाओगे। Next question, elements of the group 15 plus 5 oxidation, bismuth forms only one well characteristics compound in plus 5. The compound is B2O5, BiF5, BCl5 and Bi2S5. कौन सा कंपाउंड है बिस्मिथ का जो plus five oxidation state show करता है? देखो अगर देखा जाए phosphorus, arsenic, antimony, bismuth, down the group जाते हैं प्लस फाइव की स्टेबिलिटी घटती है और प्लस थ्री की स्टेबिलिटी बढ़ती है। लेकिन जो बिस्मिथ होता है ये एक अपना कंपाउंड शो करता है बिस्मिथ प्लस फाइव के अंदर, एक वेल नोन कंपाउंड शो करता है अपना बिस्मिथ प्लस फाइव के अंदर। वो कौन सा है? वो मेरा है B I F five, B I F five. Fluorine जो होता है ना, हाँ, वो जो मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है ना, वो हेल्प करता है कंपाउंड को अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट तक ले जाने में। तो इसका जो ये ऐसे बी आई एफ फाइव है ना, ये एक ऐसा कंपाउंड है जो फ्लोरीन को अपनी मैक्सिमम बिस्मथ को अपनी मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट तक ले जाता है। कौन सा है? B I F five. हम्म, याद रखना, एनसीईआरटी में लाइन लिख रखी है, सीधी बात इनर्ट पेयर इफेक्ट के पैराग्राफ में याद रखने वाली बात है। Next question, the product form by the complete hydrolysis of P C L three R H three P O three H C L P O C L three H three P O four P four O P four H four P two O seven H C L. P C L three का हाइड्रोलिसिस करना है, ये प्लस थ्री के अंदर होता है, तो इसका जो प्लस थ्री वाला ऑक्सी एसिड ही बन जाएगा H three P O three plus H C L, A option. इसका प्लस थ्री वाला ऑक्सी एसिड ही बन जाएगा। हाँ, इसका प्लस थ्री क्या होता है असली में, अगर किसी के पास प्लस क्या होता है, इसके वैसे बेसिक रूल्स क्या होते हैं, अगर उसके पास पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट है और वेकेंट डी ऑर्बिटल्स है तो अपना हाइड्रोलिसिस शो करेगा और उसका जो ऑक्सी एसिड जिस आयन के अंदर है ना, उसका वही वाला ऑक्सी एसिड बन जाएगा। क्या होता है, ये जो ऑक्सीजन होता है ये इसके वेकेंट डी ऑर्बिटल के अंदर अपने लोन पे डोनेट करते हैं, फिर सी एल बाहर निकलता है। वो सारी एक मैकेनिज्म होती है, वो अपने समझने लायक नहीं है। हाँ, आपको बस इतना याद रखना है कि इसके अगर plus three plus oxidation state और वेकेंट डी ऑर्बिटल्स हैं इसके पास, वेकेंट डी ऑर्बिटल्स या वेकेंट ऑर्बिटल्स है, तो वो हाइड्रोलिसिस शो करेगा और जो ऑक्सीडेशन स्टेट का है वो उस ऑक्सीडेशन स्टेट का इसका ऑक्सी एसिड बन जाएगा। H three P O three plus oxide plus three वाला ऑक्सी एसिड होता है तो वो बन गया इसका। ठीक है, next question, the nitrogen is relatively inactive element because its atom has a stable configuration, it has low atomic radius, its electronegativity is fairly high and dissociation energy of its molecule is fairly high. देखते देखो नाइट्रोजन जो होता है ना, वो एन ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, चूंकि इसके अंदर डबल बॉन्ड्स हैं, मतलब इसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है, तो इसकी जो बी डी ई होगी, जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी होगी, इसकी जो बी डी ई है बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, वो बहुत हाई है। उसके कारण जो मेरा नाइट्रोजन होता है ना वो रिलेटिवली रिएक्ट नहीं करता, इनरिएक्टिव होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसकी जो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी है ना वो बहुत ज़्यादा है। क्यों? ट्रिपल तीन बॉन्ड तोड़ने, दो बॉन्ड में एनर्जी लगती है, तो एक बॉन्ड तोड़ना, फिर एक और बॉन्ड तोड़ना, फिर तीन, एक और बॉन्ड, तीन बॉन्ड तोड़ने, तो उसमें एनर्जी और ज़्यादा लगेगी। इसलिए, इसलिए इसके अंदर मेरा रिलेटिवली बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा लगेगी, इसलिए इसकी रिएक्टिविटी कम है। तो डी ऑप्शन, the bond dissociation energy of its molecule is fairly high. Next question, the nitrogen is nitrogen is liberated by the thermal decomposition of only NH4, NO2, Na, NaN3, ये कंपाउंड और all of this ammonium chromate. देखते हैं, कल ये वाले कंपाउंड के बारे में तो मैंने आपको बताया था, इस कंपाउंड के बारे में कल मैंने पूरा बताया था, ऑक्सीडाइजिंग पार्ट, ये सी आर टू ओ थ्री में ज़्यादा है, ये अगर वो क्या हो रहा था सी आर ये प्लस सिक्स के अंदर था, अगर ये C R two O three plus three में गया है तो ये इसने अपने आप को रिड्यूस करा तो ये खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, ये माइनस थ्री से एन टू जीरो में चला जाएगा। पूरा बात मैंने कल आपको समझा दी थी, एक ऑक्सीडाइजिंग एक रिड्यूसिंग, वो पूरी बात मैंने आपको समझा दी थी। तो ये तो मेरा कर रहा था एन टू रिलीज, क्या बना रहा था N two C R two O three और एच टू ओ। अब इनका चेक करते हैं। देखो अगर very pure form of nitrogen चाहिए होती है तो बेरियम अजाइड बहुत काम का कंपाउंड होता है। बेरियम अजाइड, सोडियम अजाइड बहुत काम के कंपाउंड होते हैं। ये प्योर नाइट्रोजन अपन को दे देते हैं, तो ये क्या दे देंगे अपन को, सोडियम प्लस नाइट्रोजन ये दे देगा, तो ये भी देगा। N H four N N O two, ये मेरे को क्या देता है, N two plus H two O, दो molecules of H two O दे देता है, तो ये भी मेरा देता है। कैसे याद रखा मैंने, तो देखो क्या हुआ, जितने वाटर मॉलिक्यूल्स एच टू के मैं निकाल सकता हूँ निकाल लेता हूँ। तो देखो क्या हुआ, एक बनेगा मेरा, दो वाटर मॉलिक्यूल निकालने के बाद एन टू बनेगा, तो मैंने वो निकाल दिया और ये मेरे को मिल गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द दीज, क्योंकि सब मेरे को एन टू दे रहे हैं, ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है। समझ में आ गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। ये आपकी प्रिपरेशन डाई नाइट्रोजन के अंदर तीनों रिएक्शंस गिवन है, मैंने तीनों एक ही क्वेश्चन में हो गई आपकी। Last question of this video, तो क्या है last question, the strongest acid of following among following H two O, H two S, H two S C और एच टू टी, इनमें से स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड कौन सा है मेरा। तो देखो जब भी एसिडिक करेक्टर निकालना होता है एक ही पीरियड के अंदर, तो कैसे निकालते हैं, सबसे पहले देखो अपन एच प्लस रिमूव कर देते हैं, O two minus, S two minus, S E minus two और टी ई माइनस टू। अब देखो सेम जब भी सेम पीरियड के होते हैं, जब भी सेम पीरियड के होते हैं, तो ऑर्गेनिक में कंसेप्ट होता है, एसिडिक करेक्टर कैसे निकालते हैं, जो एनायन जितना स्टेबल होगा, एनायन जितना स्टेबल होगा, जो इसका कॉन्जुगेट एनायन बनेगा वो जितना स्टेबल होगा उतना अच्छा इसका एसिडिक स्ट्रेंथ होगी, उतना अच्छा इसका एसिडिक करेक्टर होगा। अब कौन सा एनायन सबसे ज़्यादा स्टेबल है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। तो चेक करते हैं। देखो अगर एक ग्रुप की बात करते हैं, अगर सेम ग्रुप की बात करते हैं, सेम ग्रुप में, तो डाउन द ग्रुप जाते हैं तो हमारी नेगेटिव चार्ज उस पर स्टेबल होता है जिसकी साइज सबसे ज़्यादा होती है, जिसकी साइज सबसे ज़्यादा होती है उस पर नेगेटिव चार्ज सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। तो टी ई माइनस टू सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। जब टी माइनस टू सबसे ज़्यादा स्टेबल है तो इसका एसिडिक कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, इसका आंसर हो जाएगा डी। कब? जब एक ग्रुप की बात करते हैं। अब ये हो गया, लिख देता हूँ मैं कंसेप्ट, ग्रुप में negative charge stable on large anion. और अगर एक पीरियड की बात करेंगे तो पीरियड के अंदर जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा होगी उस पर नेगेटिव चार्ज सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा। जैसे अमोनिया एच टू और एच एफ में कौन स्ट्रॉन्गेस्ट एसिड होगा? एच एफ। क्यों? एफ माइनस बनाएगा वो रिलीज करने के बाद एफ माइनस सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, क्योंकि इन तीनों में से इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज़्यादा है तो एफ माइनस सबसे ज़्यादा स्टेबल है। तो पीरियड के अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पे फैक्टर पे देखेंगे और ग्रुप में साइज फैक्टर पे देखेंगे। समझ में आ गया? अब ये सेम ग्रुप में है तो साइज फैक्टर डोमिनेट हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? D. D. That's all for in this video. Thank you, have a nice day. Please like, share and subscribe our channel. That's all P block 2 part.